नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज 18 बिहार ज्वार्खंड और आज बेहद ही खास महमान के साथ हम उपस्थित हुए हैं तो सबसे पहले आपका परिशे उनसे कराना चाहेंगा हमारे साथ बिहार के सबसे मशूर बिहार मत कहिए भाई पूरे भारत के मशूर शुरू करते हैं और सवाल कहां से साधें क्योंकि जब कोई पत्रकार सामने बैटता है और सामने कहा याता एक को यूइंटीवर की जो संगया है अब पत्रखारों वाली है जहां पर बड़े वाले नहीं पहुंस देघस्जा इrobi क्चोटे मोबाईल पहुंस जाते मेरा धड़कन क्यों बढ़ेगा और जिन्दा हूं तो धड़कन धड़केगा जरूर तो ऐसा कुछ नहीं है और सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपके मुख से एक सब्द निकला कि यूट्यूबर और उसके बाद निकला आपके मुख से कि जहां बड़ केमरे नहीं पहुच पाते हैं वहां ये लोग पहुच पाते हैं तो पहली बार किसी बड़े मंच पे किसी यूट्यूबर को और सिर्फ मुझे नहीं वो तमाम यूट्यूबर को आपने सम्मान दिया है जिनका कैमरा उस जगा पे पहुच पाता है जहां पे बड़े कैमरा नहीं पहुँच पाता है तो इसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया आप क्योंकि हम लोग एक टीम की तरह काम करते हैं और हम लोग साथ मिलकर समाज की उन चीज़ों को निकालते हैं जहां तक सरकार की नजर नहीं जाती है अब तक ऐसा कहा जा आपने एक सजा काटी है आप बिहार ही नहीं बिहार दूसरे प्रदेश की जेल में बंद रहे जहां ना आपकी भाशा बोली जाती थी जहां ना हिंदी थी ना आपकी भुझपूरी थी तो मिसरा उस अवधी के बारे में बताईए क्या देखिए आप प्रदेश के किसी और भी कोने में जा सकते हैं जहां पे इंग्लिस भी बोला जाता है लेकिन तामिल नाडू में थोड़ा सा इंग्लिस भी बहुत कम बोला जाता है चुकि वो अपने भारत का एक राज्य है तो मैं उस राज्य का और उस राज्य के लोगों का अपमान तो कभी नहीं कर सकता और क और दिपावली के समय में कोट ने मेरे उपर से NSA हटा दिया अगर मेरे उपर NSA नहीं लगा होता तो सायद जितना भी FIR मेरे उपर हुआ था दस FIR हुआ था चार बिहार में और छे तामिल नाडू में मैं दो महीना में उन सभी FIR में बेल लेके बाहर निकल जाता क्योंकि जो धाराय थी उस धाराय उन सभी धाराओं में जो है एक महीना से ज्यादा कश्टड़ी नहीं लगता है किसी वह कील से आप लोग कूछ सकते हैं जब कोट ने क्वैस कर दिया क्वैस मतलब खारीज मतलब खतम कर दिया कि ना ही मनीज का से अब देश द्रोही नहीं है यह कोट ने बताया मेरा नौ महीना बरबाद हुआ उस नौ महीना का मुआपजा कौन देगा हम सड़क पे चलते हैं तो अगर कुछ गलत करते हैं तो सरकार हमारे उपर जुर्माना लगाता है बिहार की सरकार ने मेरे जिंदिगी के उपर जो जुर्माना लगाया उस जुर्माना का अब जो है रोती रही, चलिए आपने मेरे साथ जो किया किया, आप यहाँ पर बैठे हैं, मैं यहाँ पर बैठा हूँ, आप से कुछ गलती होगा, तो क्या कैमरा मैन के उपर F.I.R होगा, क्या यहाँ पर पूरा एडिटिंग टीम के उपर F.I.R होगा, क्या पूरा न्यूस मेरे चैनल में जितने बच्चे काम करते हैं, उन सभी का रिपोर्ट तामिलाडू पूलिस भी निकाली, और बिहार पूलिस भी निकाली, और सब के उपर F.I.R किया गया, उन लोगों ने कौन सा गुना किया था, क्या वहाँ पे सविधान का पालन नहीं किया जाता है, क्या वहाँ पे पत्रकार का गला नहीं दबाया गया, चलिए मैं पत्रकार नहीं हूँ, मैं मानता हूँ, मैं एक यूट्यूबर हूँ, मैंने सुना था, कि सरकारे पत्रकारों के कल्म से डरती है, लेकिन यहां तो बिहार में सरकार एको यूट्यूबर से डर गया, उसके उपर F पहिर किया उसके रिष्तिदारों को नहीं छोडा उसके चैनल में काम करने वाले लोगो नहीं छोडा मनीस कस्या अगर गलत किया है मुझे सजां दिया जाए मुझे शलाखों के पीछे डाला जाए मुझे सूली पे चड़ाया जाए अत्याचार जाहे कल्यूग में होगा अत्याचार चाहे सत्यूग में होगा द्वापर में होगा त्रेता में होगा हर अत्याचार का हस्र वही होता है कल्यूग में चाहे धनासननंद के साथ हुआ कंस के साथ हुआ रामण के साथ कि लाए रहा है कि आप गुमा फिरा के चंद्रगुपत की तरफ ला हूं शानक कोончाप ? ना मैं चंद्रगुपत है मैं उस भूमी से हूं इसलिए मैं ये बात कह रहा हूं क्योंकि भारत का सबसे दुनिया का सबसे मजबूत सासक जो है वो मगद का था और उसका नाम जो है चंद्रगुप्त मौरे था इल्जाम जो लगे जो आरोप लगे उस पर कुछ कहना है आपको गलत लगा मेरे उपर बिल्कुल गलत लगा मेरे घर का कुर्की हुआ नहीं ये तो बात की बात है ये जो आरोप लगे उसके बाद मेरे उपर मैं किस चीज को साक्ष मानूंगा मैं साक्ष किस चीज को मानूंगा Google पे खबरे दिखाई जा रही है मैं उसको साक्ष नहीं मानू Social media पे खबरे दिखाई जा रही है मैं उसको साक्ष नहीं मानू अख़बारों में खबरे दिखाई जा रहे हैं मैं उसको साक्ष नहीं मानू विधान सभा में दो नेता आपस में लड़ रहे हैं पक्ष भी पक्ष उसको साक्ष नहीं मानू तो मैं किसको साक्ष मानू और इनी सभी साक्षों पे जो है मैंने वि कि अचाये मजदूरों के हक के आवाज उठाने के लिए पूरे भारत में कितने लोगों पर फायार हुआ है साहन तो किसी पर नहीं मैंने उनके लिए मजदूरों के लिए आवाज उठाया है कि मेरे मजदूर TAMILADU में परिसान है उनको परिसान किया जा रहा है तामिलाडू के लोगों के द्वारा नहीं, तामिलाडू के सरकार के द्वारा नहीं, हर जगा कुछ लोग देश विरोधी होते हैं, उन लोगों के द्वारा इन लोगों को परिसान किया जा रहा था। करता केंद्र सरकार पे कि तुम क्या कर रहे हो और केंद्र अगर तामिल आडु के तरफ से बोलता तो नुखसर तो केंद्र 사कार को बदनाम करने के लिए स्क्रिप्ट रचा गया और स्क्रिप्ट रचने वाले लोगों का वीडियो है सोसल मीडिया पे जिसमें एक नेता बोल रहा है ट्वीटर पे वो सारा वीडियो है कि हम जितने लोगों को तो तमिल में बोल रहा है उसका अनुवाद जो है चैनलों पे आया था तो हम लोग मार क लगना चाहिए कि मनीज कर सेप के उपर है निसे लगना चाहिए यह सारा एस्क्रिप्ट रचा गया क्योंकि इन लोगों को डर है कि एक ससक्त मजबूत सरकार जो है भारत को समरिद बना रहा है और दस्वे नमर से एक नौमी खुम खुम के मैंने बीजेपी के निताओं से सवाल किया है आप आप बीजेपी वर्सेज आरजेडियो कर रहे हैं नहीं जब बीजेपी और जड्यू की सरकार्ति बिहार में सड़ा हुआ अबूलेंस में मनिज का सेफ खाड़ा हो के वीडियो बनाने वाला पहला पत्रकार था उस्पिटल में घूस घूस के वीडियो बनाने वाला पहला पत्रकार था नरेंद्र मोदी जी के संसादिये छेत्र में कोरोना के समय में मैं जाके वीडियो बनाऊं वो भी वीडियो यूटूब पे है योगी अधितनात के गोरखपुर में जो इन्वर्सिटी है उसके गेट पे खड़ाओं के मैंने वीडियो बनाऊं वो भी वीडियो है मौरबी में जब पूल गिरा वहाँ पर डालने का प्रियास नहीं किया आपर दाटाल मेरे नाम से चैनल और देखे वहाँ पर कि मैं ने ज़्यादा सवाल किस सरकार से किया सत्ता के सिर्फ सिंगासन पर जो बैठे रहेंगे उनी से सवाल करेंगे ना हमारा दाइत्व क्या बनता है लेकिन समस्या क्या है ये विपक्षी पार्टी को कि आप कॉंग्रेस के तो बहुत सारे पेज पे मेरा वीडियो से अर किया गया और लिखा गया की पत्रकार हो तो ऐसा भेरिफाइट पेजब से अर किया गया RJD के फेस्बूक पेजब मेरा वीडियो से अर किया गया जब मस्योंडी में मैंने पुलिस वालों को रंगे हाथ से जब BJP और जदियू की सरकार थी विहार में रंगे हाथ घूस लेते हुए पकड़ा वो विडियो बने आरजेडी ने अपने पेंच पे से अरकिया की पत्रकार हो तो ऐसा जब आप विपक्ष में थे और मैं बीजेपी और जदियू से सवाल पूछ रहा था तो सबसे बढ़िया मनीज पत्रकार था और जब आप सत्ता में आएं और आपसे सिर्फ चार सवाल पूछा कि आप एक मार्च को क्यों गए थे और जब आप गए तो सिर्फ बर्डे का केक खाए है कि वहाँ पे स्टालिन जी से पूछे भी है कि मजदूरों के साथ देखें ये सारा चीज जो है सिर्फ और सिर्फ एक मिनट के वीडियो में खतम हो सकता था वहाँ पे राजकुमार जी गए थे और वहाँ पे मुखमंत्री जो है तामिलाडू में वो भी एगो राजा के बेटा ही है स्टालिन जी उनसे वीडियो बनाते पूछते कि हम में सोसल मीडिया पे देखने को मिल रहा है कि बिहार के मजदूर परसान है बात खतम होई पे खतम दो गो एक मुखमंत्री बोल देता खतम हो जड़ता लेकिन ये साजिस था इस आग को बढ़ाना था क्यों नहीं रोका गया एक 11 फरवरी से वीडियो बाइरल हो रहा था एक अख़वार में 21 फरवरी को पोर्टल पे लगा ये ख़बर 28 फरवरी को पपू यादो और डॉक्टर अनिल सहनी जी ने ट्वीट किया ट्वीटर पे एक मार्च को जो है बिहार के अकबारों में आया दो मार्च को बिहार के अकबारों में आया दो मार्च को बिहार विधान साबा में हंगावा हुआ और तीन मार्च को मैं वीडियो बनाया तो सब को छोड़के मनीस कस्टेप को डालेंगे ये लोग डरे हुए हैं और इन लोगों जो भी आना अभी डिजिटल जबाना है अभी उठ जबाना नहीं है कि तेल डाली है और जलाई है उसर जबाना खत्ब आपने आग की बात की आपके अंदर कितनी आग है क्या बस जो आग अभी मुझे निकलती हुई दिख रही है ये आग है या फिर कुछ ये आग को आप पॉजिटिव आस्पिक्स की तरफ ले जाए हैं और किस टाइप का मजदूरी करते हैं टोइलेट साब करते हैं तामिलाडू का एक नेता बोला ना हम अगर उहां पे होते ना तो उसके च्छाती पर चड़ के जो है उसका बाती तूर देते जो बोल दिया कि बिहारी जो है टोइलेट साब करता है हम तो तो तूर देते हैं स उसने पूरे बिहारी को बोल दिया कि ट्वालेट साब करते हैं, हम तो वहां रहते तो पूरे बिहारी का अपमान, अगर कोई करते हैं, हमें देश से प्यार है, जैहिंद बोलने वाले लोग हैं हम लोग, भारत का कोई भी कोना हो, हम उतना ही प्यार करते हैं, जितना बिहार स करते हैं अगर कोई दूसरे राज का भी अपमान करेगा तो भी हम लोग खड़े मिलेंगे लेकिन कैसे बोल दिया कि टोइलेट साब करते हैं क्यों नहीं बिहार का नेता लोग जो है उसके उपर एनने से लगा कि जो है विहार में केस डाला एनने से छोड़ दीजे एक छोटा गलत लोग ही सिर्फ नेता बनेंगे क्या राजा का बेटा ही सिर्फ राजा बनेगा क्या नेता का बेटा ही सिर्फ नेता बनेगा क्या सिर्फ पैसा वाला नेता बनेंगे अगर ऐसा है तो अगर इस चीज को ऐसे लोग गुनाह समझते हैं न तो यह गुनाह मैं बार बार कर बिज़ाना नहीं है मैं माईक के साथ जो काम करता था वो करता रहूंगा और मैं किसी से नहीं डरूँगा फिर माईक उठाऊंगा और ऐसा नहीं है कि बीज़ेपी सासीत परदेशों में जाके मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा वहां पर अगर कुछ गलत होगा तो भी मैं कई चाहिए ना यानेता मिलने वाला है इसके बारे में नहीं सूचा है ने जो कर रहा हूँ वह मैं करता रहूंगा और जहां भी मिहार तता बिहार्यों का कोई अपमान करेगा साथ ही देश के किसी भी कोने का या देश का अपमान करेगा वहाँ पे मनीश का सेफ खड़ा मीलेगा अंदर कुछ आपने पहन रखा है क्या टी-शेट वज़रे यह उसने बोला था ना माइक थोड़ा देखिएगा हम लोग जैहिंद बोलने वाले लोग हैं हम लोग देश से प्यार करने वाले लोग हैं सरहद पे अगर गोली खाने का नौबत आता है तो बिहारी अपना सीना लेके वैसे ही खड़ा होता है जैसे दूसरे राजी के लोग खड़े होते हैं, जब देश को बचाने की बारी आती है, तो हम बिहारी वैसे ही खड़े होते हैं, IAS, IPS, डॉक्टर, इंजिनियर, CA, कारपेंटर, वर्कर, फार्मर, सब हमारा बिहार का पहचान है, लेकिन अभी के समय में कुछ भरष्ट, नेत दिम्मक की तरह बिहार की कुर्सी पे फेवी कुट गिराके, फेवी कॉल नहीं, फेवी कॉल से भी मजबूत योड होता है, फेवी कुट, फेवी कुट गिराके कुर्सिया पे बाइट गया है, फिर कहेंगे लोग की आप फेवी कॉल, फेवी कुट वाले से अपने भी आड के लिए पैसे ले लिए हैं अब हम का कहेंगे राजाराम चंद्र जी से भी सवाल कर दिया लोगा सीता जी को फिर दुबारा बनवास हो गया एक सवाल जहन में आ रहा है तो आरोप की बात होगे आरोप पर जो आपका कहना था इस नौ महीने के गैप में कई बार ऐसा हुआ कि आपकी मां से आपके भाई से हमारा इंट्रेक्शन हुआ निवसेटीन बराबर उन तक अपनी पहुँच बनाता रहा मुझे यह बताए जहां तक मुझे पता है या फिर जहां तक मैं जानता हूं कि जेल में एक दिवार होती है जो जाली की तर कि अंदर क्या लगता था जब लोग मिलने आते थे दूसरे दूसरे उसरे राज्जियों से लोग मिलने आते थे, तो रोने के अलावा कुछ नहीं, मंगल बार और विरस्पत बार को हम लोग मिलते थे, बाकी सब दिन जो है, मैं अकेले रहता था वहाँ पे तामिल नाडू में, हम लोग इतिहास के पन्नों में पढ़े हैं कि काला पानी का सजा ह होता है, साइद आप लोग ने भी पढ़ा होगा, मैंने देखा है, मैंने उस चीज को महसूस किया, नमक, चावल, इमली पानी, जो पानी पूरी आप लोग खाते हैं न, पीते हैं, वो पानी, दही का जो मठा होता है न, उसको चावल में डालके, ये सब खाके मैंने चार मह महिना विताया हो, अगर मेरे उपर एने से नहीं लगा होता, जिसको कोट ने खारिज कर दिया, तो मैं साइद दो महिना के अंदर जेल से बाहर निकल जाता है, मुझे इस बात का अफसोस नहीं है, कि मेरे उपर 6, 8, 10 FIR हुआ, टोटल मेरे उपर 18 FIR है, नेचर आप लोग जाके देख लिजे, किसी ने पाकिस्तान का जंडा पाराया, मैंने विरोध किया, अंग्रेज का मूर्ती था, मैंने विरोध किया, 440 बच्चों का भविश से बरबाद किया, मैंने विरोध किया, ट्रेन चाहिए था, मैंने विरोध किया, मैंने विरोध किया, मेरे उपर है उन लोगों को क्यों नहीं डंडित किया जाएगा, ऐसे तो अनेकों लोग जो है, निर्दोस जेल के सलाखों के पीछे जाते जाएगे, जाते जाएगे. आप तो रहके आए ना, क्या अंदर क्या आपको लगा, आपने इतने दिनों तक क्या देखा? मैंने देखा कि आज भी आजाद भारत में सरकार के खिलाफ जो भी बोलता है गलत सरकार के खिलाफ, कुछ सही सरकार भी है, अटल वियारी बाचपेई के समय में आप लोगों ने नोटिस किया होगा, किसी भी पत्रकार को कभी सलाकों के पीछे नहीं डाला गया. आज भी जो सरकार है, अगर कुछ लोग चाइना से फंडिंग करा के देश को बदनाम करेंगे तो सरकार तो उन लोगों को रोके गाएं, लेकिन मेरे जैसा पत्रकार, आप लोग जाके यूट्यूब पे देखिए वीडियो मैं बता रहा हूं, मौर्भी में पूल गीरा था वहाँ पे भी मनिस का से खड़ा था, मैंने चार हजार, पांच जार में से चार हजार वीडियो केंदर सरकार से मैंने सवाल पूछते हुए बनाया, कभी नहीं डाला, लेकिन कुछ सरकार जो है न, वो कंस वाली सरकार हो जाते है न, तो वैसे वैसे लोग जो है, जनता के ख देश को लूटने का प्रियास करता है, जो अपने समाझ को लूटने का प्रियास करता है, जो अपने राजी को बरबाद करने का प्रियास करता है, वह सारे के सारे कांस हैं उस जेल में उस गैप के आर और पार एक तरफ आपकी माँ दिखती थी एक तरफ आपको निहार रही थी तो वो सिचुएशन के बारे में ज़रा बताई आप बहुत ही कड़ा बोलते हैं और आपने कई बार मुझसे कहा भी कि मुझे तो मेरे साथ जो हुआ उसका कतई मलाल नह लोंगा आज फी यूटीवब मेरे मां को गाली दे के विडियो बनाया नाम नहीं रखूंगा यहां पे गाली दे के विडियो बनाया क्यों नहीं पर करो podstaw यह तो गंदी गाली देखे विडियो बनाए मनीश कस्यप गुनागार है ना सजादो मनीश कस्यप को मेरी मा को गंदी गंदी गाली क्यों दिये मेरे पिता जी आर्मी में है उनकी पत्नी जो है देश में सुरक्षित राज में बिहार राज में सुरक्षित महसुस नहीं कर रही है जर मेरे साथ जो हुआ सो हुआ मुझे फर्क नहीं पड़ता लेकिन मेरे मां के साथ जो अपमान हुआ है मेरे भाई के साथ जो अपमान हुआ है मेरे दादा जी का बनाया हुआ घर का जो कुरकी हुआ है वो जिन जिन लोगों ने किया है या तो मैं रहूंगा तो मैं उन लोगों से बदला लूँगा अब इनको जो करना है मेरे साथ कर ले लेकिन मैं जिन्दा रहूंगा तो मैं आप लोगों से बदला जरूर लूँगा मैं किसी को नहीं छोड़ने वाला हूं कुछ आप से बहुत सारे लोग सवाल पूछना चाहते हैं कुछ आगे जाके यूट्यूबर भी बनना चाहेंगे उन्हें काफी हिम्मत आएगी और मनीश से जब बात चीत हो रही थी तो उन्होंने कहा था कि बहुत कड़ा बोल दे तो मैंने करी कड़ा नहीं बोलते हैं लेकिन तथ्य परक बोलने का जमाना है क्योंकि कब कौन सी कह सकते हैं चोट कहां से लग जाए क कहां नहीं जा सकता कई लोग हैं अगर सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमेर सवाल मनीश जी आपसे आप शांदार बरांट बिहार के टीसिट पहने के चल रहे हैं तो क्या बीज़ेपी आपको 24 में टिकट देगी तो क्या आप चुनाव लड़ेंगे हाँ या ना मैंने राजनीती के बारे में अभी नहीं सोचा है मैं बस मेरी मां के आशुओं का अपमान के बारे में सोचा है और मैं उस बदले की आग में जल रहा हूं मैं लूंगा बदला मैं मजदूरों के अपमान के बारे में सोच रहा हूं जो बिहार के मजदूरों के साथ दिन रात हर दिन का om हम लोग किसी काभी किसी से भी सवाल कर सकते हैं कि सबसे बढ़ियां तो यहीं जगह लेकिन बविस्य से मैं क्या हो हtes और ना आपको पता है ना मुझे पता था कि जेल से निकलने के बाद इतने बड़े चैनल पे मैं यहाँ पे बैठें इंटर्व्यू दूँँगा और ना आपको पता है कि कल आपके साथ क्या होने वाला है तो मनीश जी आप किसकी सरकार चाहते हैं कि बिहार में आए बस मैं इतना चाहता हूं कि कनहिया की सरकार बिहार में रहे, कंस की सरकार ना रहे, मैं इतना चाहता हूँ कि बिहार को बनाने वाले लोगों की सरकार रहे, बिहार को बरबाद करने वाले लोगों की सरकार ना रहे, अब आप लोग डिसाइड कर सकते हैं कि बिहार को आखिर बनाएगा कौन और बिहार को आखिर बरबाद कौन कर रहा है ठीक एगला सवाल सर जैसा कि आपने कहा कि यूट्यूब से मैंने अपनी जर्णी स्टार्ट की थी तो यूट्यूब पे मतलब अभी आपका जो भी है फॉलोवर्स हैं आने वाले समय पे जो भी मतलब आगे होने वाला है ट्रेंडिंग में नहीं रहेगा सारे कि छोटे प्लेट फॉर्म पर जा रहा जिफ्ट हो रहा है इंस्टाग्राम पर हो रहा है ट्वीटर पर हो रहा है तो आगे आपका future plan क्या है मेरा future plane बस इतना ही है मैंने अपने बारे में जहां तक जाना है कि किसी भी हाल में हम जैसे लोगों को अपने राज्य के लिए और अपने देश के लिए समर्पित रहना है तन समर्पित मन समर्पित और मेरा जीवन समर्पित चाहता हूँ देश की मिट्टी तुझे कुछ और दू तुझे कुछ और दू तुझे कुछ और दू बस क्या ही सोच है मेरा मनी जी हमने आपके fan following देखे हैं बहुत fan follower भी आपके लेकिन कुछ आलोचक भी है जो आपकी पत्रकारता की शैली को लेकर सवाल उठाते हैं मैं पत्रकार हूँ ही नहीं मैं आपको इस मंच के माध्यम से आमंतरित करना चाहता हूं चलिए बिहार के अस्पताल में सबसे बड़ा अस्पताल है ना PMCH में दिखाइए वहां की स्तिति देखिए वहां पे मार के आपको भगा दिया जाएगा तो जहां पे पत्रकार जो है स्तिति को दिखा रहा है उस पत्रकार को मार के भगा दिया जा रहा है वहां पे आप किस परकार का पत्रकार बनियेगा जिस भासा में वो लोग समझेंगे उसी भासा में समझाने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा हाड बनना पड़ता है थोड़ा सा उस परकार के सब्दों का चैन करना पड़ता है बिहार से तो वीडियो वाइरल है पत्रकारों को PMCH ममार के भागाया गया देखिए यूट्यूब पे वीडियो पढ़ाया कि ने व उनको मारा गया पूरा और उल्टा उनके उपर फियार कर दिया गया मनिश्वा तो जाएगा तो हिमत नहीं है कि कोई मार दे नहीं मार सकता है का है कि हम जानते हैं कि हमारे साथ अगर जो जिस तरीके से सैलूग करेगा उसी तरीके से सैलूग करेंगे इस पूरे इंटर्व कि किने मा के आखों से आशू आए विहार में उससे पहले कोई बेटा अपना हाथ लगा दे कि मा तुम रो मा तुम्हारे सारे कश्टो को मैं हर लूँगा मैं उस परकार से बदला लूँगा और मेरा यही टार्गेट हैं बस उसके अलावा मेरा कुछ नहीं है एक वीछे से हा कडूर 80 लाग है और देश का जनसंख्या लगबग 142 कडूर के आसपस है देश के सारे लोग जो है बिहारी के बारे में ये सोचते हैं कि बिहार के लोग मेहनती होते हैं किसी भी जगा पे जा सकते हैं यहां तक कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ब्यक्ति ने पहा प्नृति करने वाले लोग बिहारी को बदनाम करते हैं और ट्वैलेट साप करने वाले यह सबोसमानी जी बिहार के लोग लोग सिर्areth एक काम करें कि अगर हम भोट बिहार में यहारा के नेता को बिहार पूरे भारत के टॉप थिरी राज्यों में से विक्सित राज्यों में से एक राज बन जाएगा. मनी जी आप नौ मैंने जेल में रहें, इस दोरान आपने कुछ लिखा या कोई फ्यूचर प्लानिंग किया कि हाँ? मैंने एक डाइरी लिखा, मैंने एक डाइरी लिखा है, बस मैंने कहीं पढ़ रहा था, मैं कहीं पढ़ रहा था, कि one day your future will be better than your dream, if you work hard with your willing heart. एक दिन आपका भविस्य जो है ना, आपने जो सपना देखा है ना, उससे भी ज़्यादा खूबसूरत होगा, लेकिन अगर आप सच्चे मन से कड़ा परिश्रम करते हैं तो, और एक ना एक दिन मुझे पता है कि बिहारी ओने जो सपना देखा है ना, उससे भी खूबसू आपके मां के साथ आपकी फैमिली के साथ सबके साथ गलत बिहेव किया गया वो एक समय था जब आपके साथ emotional breakdown भी काफी हुआ होगा और NSA भी लगा कैसे आपने वो सारी चीजों को tackle किया उस समय को कैसे deal किया आपसे पूछना चाहता हूँ दुनिया में सबसे ताकतवर कौन है बता दीजे दुनिया में सबसे ताकतवर मां होती है और मेरी मां मेरे साथ थी तो मैं तूट कैसे जाता मेरी मां अनपढ है पढ़ी लिखी नहीं है लेकिन दोड़ते रही लोगों से मिलते रही कुछ लोगों ने अस्वासन दिया, कुछ लोगों ने साथ दिया, बहुत सारे लोगों ने साथ दिया, उसमा ने मुझे टूटने नहीं दिया, मेरा भाई, जिससे मैं पहले एक महिना पे 15 दिन पे बात करता था, वो अपना कमपनी में काम करता था, बैंक में काम करता था, उसकी साधी भी ह चुकी है मा के बाद सबसे ताकतवर अगर कोई उभरा तो वो मेरा भाई था मेरे पिता जी जो अपने पैंसन का पैसा निकाल के दिये है तब मेरा बेल हुआ है पैंसन का पैसा निकाल के दिये है पैंसन का पैसा तब मेरा बेल हुआ है और मेरे वो गरीब दोस्त जिनके पास था तो कुछ नहीं, लेकिन ये एक दिल था, उससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए, उन लोगों ने मुझे छोड़ा नहीं तब जाने मैं जेल के सलाखों के बाहर निकलत पाए सवाल है आप से, आपने बोलब सत्ता में आएंगे, चीजों को ठीक करेंगे, क्या लिखता है एक आम आदमी को नियाय मिलना कितना मुझकिल है? बिहार के जेल में, बेउर जेल में मैंने देखा, कि जो single murder case है, जिसमें Supreme Court का guidelines है, कि 14 साल के बाद board बिठा के, अगर single nature अगर ये है, कि जमीनी बिवाद में कभी कभी intention नहीं रहता है, लेकिन हो जाता है, तो 20 साल की सजा होती है, 14 साल में सजा पुरा होता है, और board बिठा के ज चोड़ा जाता है, आप देखें, बिहार में एक नेता जी को चोड़ा गया, एक अपराधी को चोड़ा गया, बिहार में, board बिठा के नियम change करके उनलोगों को चोड़ा गया, लेकिन बिहार के भोले-बाले जो बिहार के बेउर जेल में, और दूसरे केंद्रीय कारा में, और मंडलकारा में जो सड रहे हैं उनके लिए सरकार बोड नहीं बिठा रही है और उनको नहीं छोड़ रही है इस परकार से तो अतिचार होता है मनिश जे आप बोले मा को लेकर करांती कारी कदम उठाने के लिए आप तयार है ठीक अची बात है लेकिन आपको लगता है और भी जो यूटूबर्स हैं उसके लिए आप कुछ कर सकते हैं देखे मैं सभी यूटूबर्स से कहना चाता हूँ और परसांत किस और के बारे में क्या सोचते हैं वो भी मज़़ूरी वेरुजगारी की बात करते हैं मैं इसलिए भी नहीं बोलूँगा वो अभी तक बिहार को कुछ नुकसान नहीं पहुचाए हैं वो अपना काम कर रहे हैं पदियात्रा कर रहे हैं वो अपना काम करें बिहार के विकास में वो अपना योगदान दे वो उनका काम है बहु सारे इवा नेता हैं बिहार में वो लोग अपना अपना काम कर रहे हैं लेकिन जो अल्रेडी कुर्सी पर बाइट के बिहार को बरबाद किया है उससे तो मैं सवाल पूछूंगा और जितने भी यूट्यूबर है मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ थोड़ा सा सब्दों का सही तरीके से चैन करके जैसे पहले मेरे साथ ये हुआ कि मैंने बहूत बार जो है आवेस में आके गलत सब्दों का चैन किया आवेस में आई आवेस में आना कोई गलत चीज नहीं है लेकिन आवेस में आके भी सब्दों का सही चैन किया अभी मैं आव चाहता हूं। उन सारे चीजों का सजा मुझे मिला। मैं काट के आ गया। आप लोग जो है यूट्यूबर बनना चाहते हैं और उससे जो है कुछ करना चाहते हैं तो आप इतना ध्यान रखे कि आपका वीडियो से समाज को कुछ नुकसान नहीं होना चाहिए, देश को नुक पूछना चाहते हैं, मनिश कर्चा करने के लिए हमारे साथ मनिश कर्चप मौझूद हैं तो एक बार फिर से तालियों से स्वागत करते हैं ब्रेक के बाद भी और मनिश केशप धड़ा-धड़ सवालों का जवाब दे रहे हैं इमोशन्स इनकी आखों में मैं बैटके देख पा रहा हूं क्योंकि हमारी इनकी दूरी कम है और जब ये भर-भर आते हैं तो इनकी आख के दोनों कोर में पानी आता है अब समझ पाएंगे कि दिल से भरे हैं आग तो इन्होंने दिखाई है लेकिन उस आग को अब सार्थक तरीके से पॉजिटिव वे में ले जाना चाते हैं इसलिए हाँ जोड़कर सभी यूट्यूबर से भी अपील कर रहे हैं जितने भी मीडिया परसन से उनसे भी अपील कर रहे हैं कि समल कर बोलिए तत्यों पर बोलिए और भावेश में आकर कुछ भी मढ बोल दीजे अगला सवाल हम लोग ले ले लेते हैं चार ओप्सन था लेकिन उसमें मनीज कस्यप का ओप्सन नहीं था लेकिन कॉमेंट में लोगों का जवाब था कि बिहार को मनीज कस्यप चाहिए तो उसके बारे में आप क्या लोग लोग तो कॉमेंट में कर रहे था वो चार ओप्सन नहीं था में लिखा कि सरकार के तरकस में इतना तीर होता है कि वो जब चाहे तब पत्रकारों का गलग घोंड सकता है यह अटल विया रिवाज पर जो तीन वर परधानमंत्री बने उन्हों ने लिखा और उनके दर्द और पीडा को देश के लोग समझे और उन्हें परधानमंत्री की क पूर्सी तक पहुंच गया और अब नया जवाना है यूट्यूवर को लोग जो है इतना प्यार दे रहे हैं इतना चार हैं कि चार गो अपसन वा में मनिस्वा तो नहीं यह रह लखा लेकिन कमेंट वा में खाली मनिस्वे रह लखा तो यह लोग हैं उनके भावनाओं से हमें कनेक्ट होना है उनके दिल में जो है हमें घर बनाना है और जब हम लोग उनके दिल में घर बना लेंगे तो चार ओप्सन में नाम हो ना हो फर्क नहीं पड़ता है कमेंट में तो अपना नाम जरूर रहेगा उनके दिल में अपना घर जरूर रहेगा ठीक है अगला पनीज आप एक बड़ा रोवब रहता है कि आप ये सब जो करते हैं ये शुर्खियों में बनी रहने के लिए बहुत बढ़ियां सवाल है. नेता जी लोग सुर्खियों में रहने के लिए जूट परोस देते हैं, बड़ा-बड़ा गोस्ना कर देते हैं, कोई दिकत नहीं. मुंबई के सड़कों पर बॉली बूड में और ना जाने कहा कहा किस परकार से नाटक करते हैं कोई दिकत नहीं हम सुर्खियों में रहने के लिए अगर लोगों के समस्याओं को जही धंग से दिखा देते हैं तो कौन सा गुनाह कर देते हैं, कौन सा गुनाह कर देते हैं, और हमारे सुर्खियों में बने रहने से, अगर बिहार का भला हो जाए, बिहार के लोगों का भला हो जाए, गरीबों का भला हो जाए, मजदूरों का भला हो जाए, हमारा तो सुरू से जिस दिन जल से निकला, उ य तो मेरे लिए सोभागय की बात है और ये आरोप नहीं है, मेरे लिए गर्ब की बात है. आप में जाती नहीं पूछूँगा जाती ये गरना में कुछ कॉंटिंग होई है आपकी मैं हम जेलен बंद आतरो धारा घंडा थो fij efforts Aww इस गना से क्या लगता है वह भारत में उससे गना किया था तो उससे जैन लोगों का percentage एक परसेंट से भी कम है लेकिन पूरे भारत के educational institute पे पूरे भारत के बिजनस पे पूरे भारत को hospital पे 60% कब जा है उन्होंने कभी यह नहीं सोचा कि हमारी संक्या कम है तो हमारी भागेदारी नहीं हो सकती है हमारी जैसे इससेधारी नहीं मिल सकती है उन्होंने उसी को ताकत बना लिया इज्राइल इज्राइलीं लोग जो है सिर्फ और 9500,00 है उन्होंने उसको ताकत बनां तो जनगर्ना से कोई फायदा नहीं होने वाला जनगर्ना तो हो गया, छो महीना हो भी गया, हिंदुस्तानी का कॉलम नहीं था, मनिस्का सेफ छुट भी गया, अब विकास करें न बिहार का, अब आये जब इन पर विकास करें बिहार का, अब तो विकास नहीं हो रहा है, अब पता है क्या हो रहा है, कुरसी कुरसी खेला जा रहा है, द आपी के चैनल में आके पूछूँगा कि बिहार में बाढ आया है आज बता रहा हूँ छे महीना पहले बता रहा हूँ भविस्वानी कर रहा हूँ कि बिहार में छो महीना बाढ आने वाला है बचा लो ना बिहार को नदी से नदी को जोड़ दो जोड़ दो बिहार को बचा ल एक scripture खरिद के दे मैं इस परकार की बात करता हूँ तो ये तो गुनाह नहीं है और जातिये जनगर्णा जो बिहार कराया है तो ये भी जनगर्णा करा ले कौन से जाती के कितने बच्चे जो है बिहार से बाहर जाके पड़ते हैं कौन से जाती के कितने लोग बिहार से बाहर जाके मजदूरी करते हैं और कौन से जाती के कितने लोग जो है वो सरकार के नितियों से परिसान है ये जनगर्णा जब आ जाएगा तो अपने बिहार में करांती आ जाएगा ना कि बिहार को बचाने के लिए अगर ये लोग बिहार को बचाने के लिए अगर गर्णा किये होते तो सायद आज तक बिहार बन चुका होता ये जो अभी सेनारियो है उसमें कौन, अगर सब ही गलत ही है कोई करने का मादा नहीं रखता है सब बोलने वाले हैं तो नेता है कौन तो पहले अच्छे नेता आना चाहिए पार्टी तो अपने आप खड़ा हो जाता है अच्छे नेता थे पार्टी खड़ी हो गई अटल वियरी बाच पे यह आये ना सुरवात किये थे जीरो से अड़वानी जी जुड़े दू पे गए अच्छो बेरासी पे गए आप भविश्वानिया कर रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं विहार में क्या होने वाला है विहार में आपका हमारा हम सबका योगदान रहेगा एकदम डेफिनेटली राम अंदर निर्मान हो रहा है और राम अंदर को ले करके भी कई लोग हैं जो कहना चाहते हैं कि भाई ये पॉलिटिक्स हो रही है राम लला तो पहले से विराजमान है नया क्या देखता है और क्या ये इस वही कार्ड है बिजेपी का क्या देख रहे हैं आप किस तरीके से देखे ये ऐसे सवाल जो है नास्तिक लोग करते हैं हमें भगवान पर वरोसा है आप उठा के देख लीजे दुनिया का किसी भी कोने में चले जाईए जहां पे धर्म का विकास हुआ है उस देश का विकास हुआ है जिस राज्य में धर्म का विकास हुआ है उस राज्य का विकास हुआ है बिहार में ज्यादा मंदिर है कि साउथ में ज्यादा मंदिर है साउथ में ज्यादा मंदिर है मंदिर के आसपास जो है लोग जो है दूर दूर से आते हैं भगवान का दर्शन कर दें भगव चला रहा है, इन्वर्सिटी चला रहा है, वो क्या कर रहा है, भगवान के नाम पे कोई राजनीती नहीं कर रहा है, वो तो भगवान का मंदिर बना दिया, और भगवान के द्वारा जो है लोगों का विकास कर रहा है, स्रीडी मंदिर को देख लिजे, साउथ में बहुत सारा पास अचारकुनाल किसोर का बहुत बड़ा युगदान है उनके वज़ा से अथक प्रयास से वो बन पाया, वो मंदिर बन पाया, वो मंदिर पांच-पांच अस्पताल बिहार में चलाता है, अब राम मंदिर बनेगा तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि राम मंदिर भी 50 समझ में आएगा, नास्तिक लोगों को नहीं समझ में आएगा और वो लोग उल्टा सिदा सवाल जरूर पुछेंगे, इशारा किस तरफ है आपका, भी हम लोग पकड़ बार हैं, जिनको राम पे भरोसा नहीं है, उन पे ही सारा है, हम राम पे भरोसा है, भाई हम नास्तिक लोग हैं, पतलब जो राम को लाए हैं, उनको लाएंगे, जो राम को लाए हैं, राम तो खुद सब को लाए हैं, राम हम को लाए हैं, आपको लाए हैं, हम सब को लाए हैं, और राम को पता है कि किसको लाना है, राम को हम लोग नहीं पता सकते हैं, कि राम जी इनको ला दी जी जी जे जो चुनाव के समय में घूम घूम मंदिर में जाके ठीकाओं लगाते हैं और संजोग से ऐसे के जगाँ पे ऐसे करते हैं यसे करना के इस धर्म का भी सब भी सम्मान हैícia माम फ प्रॉज़िश देख ले रहा है तो राम को पता है कि किसको लाना है और राम जिसको भी लाएंगे वो सही व्यक्ति को जो है 2024 में जरूर लाएंगे तो मैं भी भारत का नागरीख हूँ बोड़ देने का मुझे अधिकार है अगर मैं जेल में नहीं गया अगर साजिस करके मुझे फिर से जेल में नहीं डाला क्या पता में आख से निकलू पिछली बार जो है मैं न्यूच उंटर्व्य दिया था भी आर गया वहाँ पे जो है surrender करना पड़ा मुझे जाके थाने में surrender किया मैं खुद सरेंडर किया अब बहुत सारे चैनलों पे चला कि मनीश का सिफ हुए गिराफतार अरे गिराफतार नहीं हुआ मैं सरेंडर किया तो अगर मैं जेल में नहीं गया तो मैं सही व्यक्ति को जरूर वोड़तूंगा दिल में कौन सी कसक है कौन सी आवाज आ रही है दिल में बस एक ही कसक है कि आये देश का हरे कोना जो है वो विकास के रास्ते पे आ चुका है और विक्सित हो रहा है आज भी बिहार जो है भारत का किसी भी राज से 40 साल पीछे है और बिहार की राज की राजधानी से 40 साल आपने भविस्वानी की थी कि बिहार में पुल गिर जाएगा और पुल गिर गया फिर आपने एक दावा किया कि बिहार में सरकार गीरेगी और सरकार कब गीरेगी कैसे गीरेगी की सरकार गीरने के दो चारी रास्ते हैं या तो सरकार सडक से गीरेगी या फिर सरकार संसत से ग पूल गिरा ना, गिरा की नहीं, मैं बोलके गया था कि इसको साइज रंग से बनाओ नहीं तो गिर जाएगा, हम बोले थे ना कि जेल से निकलेंगे, 180 दिन के अंदर जो है सरकार गिरेगा, हमको पता भी नहीं, हम सोय हैं, यूट्यूब पे विडियो देख रहा है कि इस बिय से मैच करती है, जाए, दो, चार, दस, हजार लोगों को छोड़ दिया जाए, तो सभी लोग देश से प्यार करने वाले लोग है, और वैसे हम लोग आदमी है, जो देश के लिए मर मिटने के लिए तयार है, तो हम लोग राष्टवादी लोग है. तो बाउंसर को रखना पड़ेगा किसके लिए, जो लोग साजिस करते हैं हम लोगों के खिलाप, उनके खिलाप अपने आपको बचाने के लिए रखना पड़ेगा, ये चीज़ है. लेकिन मुझे नहीं लगता है कि बिहार और देश में मनिस कस्यप को घूमने के लिए कभी बाउंसर की जरूरत पड़ेगा, मुझे नहीं लगता है, चुकि हमारा जो करेज है न, उस सेर का करेज है, और बिहार ही नहीं, देश के हरे कोने में मा जो है न, सेर बेटा किया, जिस दिन आप सभी को सब को हम सभी को पता चल जाएगा न, कि हम सेर है, तो हमें किसी से डर नहीं लगेगा, और मुझे किसी से डर नहीं लगता है, तो मुझे बाउंसर की जोतनी पड़ेगा, एक सवाल है, बहुश्वानी की बात अचानक से यादा आगे, आपकी मा पूलीजी नहीं पूलीस गिराफ्तार करके जेल में डाल देगा, तो कहीं किसी दिन कहीं बेलोल टूट गया, कहां कहां जाएगे, तामिलाडू में चार गो अलग अलग जगा पे केस हुआ, चेनाई में हुआ, वहां से 450 किलोमेटर दूर मदुरही में हुआ, वहां से 300 किल पुर्ण नहीं चाहेगा लेकिन मा की तो है उम्मीद है कि इस बार तो हो जाएगा कुछ नुपूच नहीं ऐसा मैंने नहीं सोचा है मेरी मा को दो बेटा है एक बेटा जो है मेरा चोटा भाई है वो मा को देख लेगा और मैं बिहार और देश के लिए समर्पित हूँ शादी अगर कोई अपरादी भी होना उसके परिवार को तूटने नहीं देना चाहिए क्योंकि परिवार का गलती नहीं होता है इतना खुबसूरत देश भारत है इतना खुबसूरत सविधान जो है बाबा साब अमेडकर ने लिखा है गरीब हो के लिए जिनके पास पैसा नहीं अच्छा यह बताईए मेरे पास अगर सो कड़ों रुपिया होता तो मेरे घर का कुरकी हो जाता क्या हो जाता आप से पूछ अगर ऐसा होने लगे तो साय आज का आज विहार मेराम राज आज आज आ जैगा लेकिन बिहार में अभी तो राम राम राज नहीं हो मुझे जीरो पे लाके खड़ा करने का प्रयास किया गया है जीरो पे और मैं जब नौ महीना जेल के अंदर था तो मुझे लगा कि मनीज कस्यव को फिर से एक नया सुरुवात करना पड़ेगा लेकिन जब मैं जेल गेट के बाहर आया ना जब मैं जेल गेट पे निकला ना मैंने अपने जिन्दगी में जेल गेट पे भारत के किसी भी कोने में इतना भीड नहीं देखा है आप लोगों न या था और जेल गया था उस लकीर को यहां के लोगों ने और बड़ा कर दिया है और मुझे जीरो बनाने का प्रयास सरकार ने किया लोगों ने इतना प्यार दिया कि मैं हीरो बन गया और मुझे इस बात का गर्भ है और वहां पे अगर आप बेऊर जेल पे रहते न तो वहां पे पता चलता कोड़ुरपत्ती घर का कोई नहीं था कोई बिधायक का बेटा वहाँ पे नहीं था खड़ा मेरे इंतिजार में कोई नहीं था कोई अमीर कोड़ोरपती नहीं था रिक्सा वाले ठेला वाले जो भी सुनते थे मनिस कस्यप निकले गा एक दिन पहले भी उतना ही भीड था और अगर टाइम फिक्स रहता बता दिया हो पर जेल जाने से कुछ दिन पहले छे फिलार पर दिया उसी नावादा में जेल से निकलने के बाद मैं गया तो सडक पर रोक के वहां की और तिलक मेरा आरती की तो मनिश का से अब तो छोटा लकीर खीच के गया था और जेल से बाहर आया तो देखा ये लकीर तो अपने आप बड़ा हो गया है तो अब मैं सोचा था कि मुझे जीरो कर दिया गया लेकिन मुझे जीरो नहीं किया गया बिहार के लोगों ने बिहार के गरिब लोगों ने मुझे हीरो बना दिया और अगर नहीं बना होता तो सायद मेरी आउकात नहीं होती कि मैं आपके बगल में बैट के इतना देर का इंटरव्यू दे सकोूँ बहुत बहुत शुक्रिया मनिश कर्षप आपका अपने समय निकाला और आपने बात बताई और इस बात को आपने माना कि कभी कभी भाववेश में बहुत सारी चीज़ें निकल जाती हैं मनिश कर्षप के लिए बार जोरदार तालियां क्योंकि मनिश कर्षप ने अपने दिल एक छोटा सा यूटीवर को ये मौका दिया और इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया अपनी बातों को रखने के लिए तो इसके लिए News18, News18 के सारी टीम को आपको और सामने जितने लोग बैठे हुआ हूँ, उन सभी को धन्यवाद और आप लोगों से बिनती करूँगा जितने भी New Channel वाले हैं, मौका दीजे, आप लोग अगर मौका देंगे तो हम लोगों के बीच से कोई चंदरगुपत मौरे पायदा होगा, आप लोग मौका देंगे तो हम लोगों के बीच से कोई अटल विहारी बाचपी पायदा होगा आप लोग मौका देंगे तो हम लोगों के बीच से कोई नरेंदर मोधी पायदा होगा, तो आप लोग जो है, वैसे लोगों को मौका दीजिए, और जब आप लोग मौका देते हैं, तो हमें बहुत अच्छा लगता है हुई है, लेकि सार्थक प्रियाज करेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का आने के लिए भी, मनी शाष, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, जाहिन